इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि RoDTEP scheme kya hai. ये video देखने के बाद आप लोगों को ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि RoDTEP scheme kya hai, किसको मिलता है, कहां से मिलता है, कितनी परसेंटेज में मिलता है, किस तरीके से मिलता है और कौन इसके लिए एलिजिबल है, कौन इसके लिए एलिजिबल नहीं है। ये सारी चीज़ें इस video में मैं क्लियर कर दूंगा। video को लास्ट तक जरूर देखना, सारी चीज़ें आप लोगों को क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। तो Namaskar dosto, मेरा नाम है दीपांकर और मैं पिछले आठ साल से दिल्ली में custom house as a custom house agent काम कर रहा हूँ और अपनी कंपनी के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट और कंप्लाइंस का पार्ट देख रहा हूँ पोर्ट पे। और आप देख रहे हैं स्केल पर, जहाँ पे हम बात करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड की, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की। साथ ही साथ हम लोगों ने अपना एक टेलीग्राम चैनल भी शुरू किया है जिसमें हम एक्सपोर्ट से रिलेटेड सारी अपडेट आप लोगों को सबसे पहले और सबसे तुरंत आप लोगों को आप लोगों के फ़ोन तक पहुंचाने वाले हैं। तो इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कर सकते हैं और जाके ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा, आखिर जो ये स्कीम्स है ये एक्सपोर्टर्स को ही क्यों दिया जाता है अलग से। इसके अलावा भी बहुत सारी स्कीम्स है, बट एक्सपोर्टर्स को हमेशा गवर्नमेंट, किसी भी देश की गवर्नमेंट प्रायोरिटी क्यों देती है। देखिए, जब भी कोई देश एक्सपोर्ट करता है तो उस देश का ट्रेड डेफिसिट कम होता है, फॉरेन रेमिटेंसेस आती है, यानी फॉरेन करेंसी हमारे देश में आती है, जिससे कि हमारा देश डेवलप करता है, जिससे कि हमारे देश में एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है, जिससे कि हमारे देश की जो करेंसी है वो भी कहीं ना कहीं स्ट्रांग होती है। तो इन सारी चीज़ों को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट जो है अपने एक्सपोर्टर्स को स्कीम्स के माध्यम से हेल्प करने की कोशिश करती है, एनकरेज करने की कोशिश करती है। और वैसे भी रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा कि गवर्नमेंट एक्सपोर्ट्स को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रही है और ये भी कहती है कि 2030 तक हम लोग जो है अराउंड एक ट्रिलियन डॉलर का एक्सपोर्ट करेंगे ऑन अ ईयरली बेसिस। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए गवर्नमेंट नई नई स्कीम्स लाती रहती है फॉर एक्सपोर्टर्स और हमेशा कोशिश करती है कि एक्सपोर्टर्स को किसी ना किसी तरीके से एनकरेज किया जाए और किसी ना किसी तरीके से उन लोगों को हेल्प किया जाए ताकि हमारे देश का एक्सपोर्ट बढ़े और हमारे देश में फॉरेन करेंसी ज़्यादा के ज़्यादा से ज़्यादा आए। 2019 के दिसंबर तक जो स्कीम चला करती थी RoDTEP की जगह पे वो थी MEIS scheme. और MEIS scheme को यूएसए ने बहुत बार बोला था कि ये जो स्कीम है ये अगेंस्ट WTO है, यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो नॉर्म्स है उसके अगेंस्ट है, और जिसके चलते जो यूएसए है वो जीत भी गया था। उसके बाद MEIS को रिप्लेस करके RoDTEP scheme लाया गया। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहूँगा कि हमारे देश में किस तरह की स्कीम्स होती है। देखिए, बेसिकली हमारे देश में स्कीम जो होती है वो मेजरली दो टाइप की होती है। एक होती है DUTY REMISSION Scheme और एक होती है DUTY EXEMPTION Scheme. DUTY EXEMPTION की बात करें तो एडवांस लाइसेंस आता है और ड्यूटी फ्री इंपोर्ट ऑथोराइजेशन का नाम सुना होगा आप लोगों ने। उस बारे में इस, इस video में बात नहीं करेंगे। इस video में हम बात करेंगे RoDTEP के बारे में। और RoDTEP जो आता है वो आता है आपका DUTY REMISSION के अंडर। DUTY REMISSION के अंदर RoDTEP भी आता है, DUTY REMISSION के अंदर ड्रॉबैक भी आता है। और RoDTEP की फुल फॉर्म की बात करें तो RoDTEP का फुल फॉर्म है आपका rebate of duties and taxes on export products. तो अब आप पूछेंगे कि RoDTEP जो है वो MEIS से किस तरीके से अलग है। देखिए, ओवरऑल मैं आपको बताऊँ ना तो कहीं ना कहीं ये MEIS जैसा ही है, बस MEIS में जो बेनिफिट का परसेंटेज था वो I guess seven percent तक ज़्यादा था, बस बट इसमें जो मैक्सिमम बेनिफिट किस किसी प्रोडक्ट में किसी एक्सपोर्टर को मिलने वाला है वो अराउंड four point five percent, zero point five percent से फोर पॉइंट फाइव परसेंट तक का बेनिफिट इसमें दिया गया है। अराउंड आठ हज़ार पाँच सौ पचपन प्रोडक्ट्स को इसमें कवर किया गया है, टैरिफ लाइन्स को कवर किया गया है। और MEIS से किस तरीके से अलग है, देखिए MEIS में जो था वो आप लोगों को एक फिजिकल स्क्रिप्ट मिलती थी, यानी लाइसेंस भी कहते थे। MEIS licence होता था, एक एक नोट जैसा एक स्क्वायर शेप में लाइसेंस होता था, एक कागज़ का टुकड़ा होता था और उसमें सारी डिटेल्स लिखी होती थी कि MEIS licence ये है, ये है, ये है। अब DUTY REMISSION लाइसेंस होता क्या है, सबसे पहले मैं तो आप लोगों को ये बता दूं, जो DUTY REMISSION Scheme जो होती है इसमें होता यह है कि जब भी कोई एक्सपोर्टर एक्सपोर्ट करता है, जैसे कि आपने एक्सपोर्ट कर दिया तो उस एक्सपोर्ट के बिहाफ पे आप लोगों को गवर्नमेंट कुछ कैशबैक देती है। आप ये कह सकते हैं कि ये जो स्कीम्स होती है ये एक फॉर्म ऑफ कैशबैक है। जैसे आप गूगल में किसी को पेमेंट करते हैं तो गूगल आपको कैशबैक देता है ना सीधा बैंक अकाउंट में। तो बैंक अकाउंट के बैंक अकाउंट में जो आता है वो है ड्रॉबैक। ड्रॉबैक आपके सीधा बैंक अकाउंट में आता है। बट RoDTEP और MEIS में क्या होता है कि आप लोगों के एक अकाउंट में आपको एक एक सर्टन अमाउंट दे दिया जाता है कि आपने भाई ये जो जो भी आपका प्रोडक्ट आपने एक्सपोर्ट किया उसके अगेंस्ट में जितना परसेंटेज गवर्नमेंट देना चाहती है उतना आपके एक icegate, यानी icegate आप लोगों को पता होगा कि जो अपना कस्टम्स का वेबसाइट है वहाँ पे आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। आपको वहाँ जाके अकाउंट क्रिएट करना होता है। बाद में जो वो क्रेडिटेड अमाउंट जैसे जीएसटी इनपुट होता है ना, वैसे ही आप कह सकते हैं इसको एक आपको इम्पोर्ट मिल जाएगा। इस इम्पोर्ट को आप बाद में आपका जो भी इम्पो इम्पोर्ट है, अगर आप खुद इम्पोर्ट नहीं करते तो आप किसी दूसरे इम्पोर्टर को इसको ट्रांसफ़र करके वो अपने ड्यूटी की जगह आपका जो इनपुट है उसको यूज़ कर सकता है बैलेंस आउट करने के लिए। तो ये मोटा मोटा जो आपका लाइसेंस का फंडा होता है ना, कोई भी लाइसेंस होता है बेसिकली इसी तरीके से काम करता है। तो RoDTEP scheme के बारे में आप लोगों को पता लग गया कि जो DUTY REMISSION Scheme होती है किस तरीके से काम करती है। शॉर्ट ये एक तरह का कैशबैक होता है जो गवर्नमेंट आपको दे देती है कि भाई ये आपने इतना एक्सपोर्ट किया उसके बिहाफ में हम आपको इतना इनपुट देते हैं। अगर आप इस प्रोडक्ट जो आपने एक्सपोर्ट किया है इसको मैन्युफैक्चर करने के लिए कोई रॉ मटेरियल इंपोर्ट करना चाहते हैं तो उस रॉ मटेरियल के इंपोर्ट में जो कस्टम ड्यूटी लगेगी उसको आप इस अमाउंट से बैलेंस आउट कर सकते हैं। तो ये मोटा मोटा फंडा है, जो लाइसेंसेस होते हैं, RoDTEP scheme होती है, काम इसी तरीके से करती है। ड्यूटी को बैलेंस, इंपोर्ट ड्यूटी जो होती है उसकी बैलेंस आउट करने में ये जो स्कीम्स है ये काम आती हैं। तो जब कोई एक्सपोर्टर मैन्युफैक्चरिंग के लिए कोई आ, कोई गुड्स मैन्युफैक्चर करता है एक्सपोर्ट्स के लिए, तो उसमें जो इनडायरेक्ट टैक्सेस लगते हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस किस फॉर्म में होते हैं? टोल टैक्स हो गया आपका, इलेक्ट्रिसिटी में जो टैक्सेस लगते हैं, जो पेट्रोल में जो एक्साइज ड्यूटी वगैरह लगती है, जो इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, तो इन सारे टैक्सेस को कहीं ना कहीं गवर्नमेंट जो है वो कहती है कि हम इस स्कीम के थ्रू वापस करेंगे। और उनका गवर्नमेंट की जो इंटरनल टीम है वो डिसाइड करती है कि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने में कितना इनडायरेक्ट टैक्सेस खर्चा होता है किसी मैन्युफैक्चरर का, और उस हिसाब से ये सारी की सारी टैरिफ तैयार की जाती है। और जब आप कोई प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करते हैं और वो प्रोडक्ट जो है आपके उस टैरिफ के अंडर में फॉल करता है, तो उस उसमें आपको मैच करना होता है कि ये जो टैरिफ में मेरा प्रोडक्ट है ये प्रोडक्ट कौन सा है और इस प्रोडक्ट के अगेंस्ट में कितना मेरे को रिफंड मिलने वाला है, कितना मेरे को बेनिफिट मिलने वाला है। तो इस तरीके से ये जो RoDTEP scheme है ये काम करता है। बहुत आसान तरीके से मैंने आप लोगों को बता दिया। ये कुछ नहीं होता, गवर्नमेंट की तरफ से कैशबैक होता है। कैशबैक होता है, कैशबैक आपके बैंक अकाउंट में नहीं जाता, ये एक कूपन कोड होता है जो आप कोई भी इंपोर्ट करेंगे तो उस कूपन कोड को आप यूज़ करेंगे तो आप लोगों का जो इंपोर्ट ड्यूटी है वो उतने उतने पैसों से आपका कम हो जाएगा। अब आप लोगों को पता लग गया कि RoDTEP scheme क्या होता है, MEIS scheme से किस तरीके से अलग है। तो ये स्कीम के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं? देखिए, स्कीम के लिए मैन्युफैक्चरर और मर्चेंट एक्सपोर्टर दोनों ही इस स्कीम का बेनिफिट ले सकते हैं। गवर्नमेंट ने जो eight thousand five hundred fifty five items को इस टाइम पे टैरिफ लाइन को डिसाइड किया है, तो उसके अंदर हो सकता है कि बाद में और सारे आइटम्स ऐड भी हो जाए और कई सारे आइटम्स सब्ट्रैक्ट भी हो जाए, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। एक बार video को video को समराइज करते हैं तो RoDTEP scheme जो है उसने Meis को रिप्लेस कर दिया 2020 की शुरुआत से। RoDTEP scheme लागू हुआ है और आगे अगले पाँच छः साल तक ये RoDTEP scheme चलने वाला है। गवर्नमेंट इवैल्यूएट करने वाली है कि कौन से प्रोडक्ट्स को रखना है, कौन से प्रोडक्ट को नहीं रखना है। इस टाइम पे करंटली गवर्नमेंट ने 8555 प्रोडक्ट्स को रखा गया है, जिनकी रेंज और जो एक्सपोर्ट बेनिफिट की रेंज शुरू होती है वो होती है 0.5% से और अराउंड 4.5% तक जाती है। ये जो स्कीम है इसका फ़ायदा मैन्युफैक्चरर और मर्चेंट एक्सपोर्टर दोनों उठा सकते हैं। और ये जो स्कीम है ये बिल्कुल एकदम टेक्नोलॉजिकली एडवांस स्कीम कह सकते हैं, क्योंकि सारे डेबिट जो है, सारा लेजर जो है वो ऑनलाइन मेंटेन होने वाला है icegate पे और इसमें आपको कोई फिजिकल कॉपी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको किसी को बेचना भी है तो आप सीधा ऑनलाइन उसका आईसी कोड डाल के सीधा ट्रांसफर कर सकते हैं और वो सारी की सारी चीज़ें जो है ऑनलाइन रिकॉर्ड हो जाएंगी। तो ये था पूरा video दोस्तों की RoDTEP scheme क्या होती है, कब आया है, किस तरीके से काम करता है। I hope कि आप लोगों को RoDTEP के अराउंड जितनी भी कन्फ्यूजन थी सारी की सारी दूर हो गई होगी। इसके बाद आप लोगों को कोई और video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Video को लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस चैनल पर मैं इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ related to import export custom clearance. तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए Namaskar dosto.